मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान दिल्ली में हैं। जेपी नड्डा और अमित शाह से मुलाकात का दौर जारी है। आखिरकार क्यों शिवराज सिंह चौहान बार बार दिल्ली के फेरे लगा रहे हैं? अगले साल मध्य प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, इसे देखते हुए माना जा रहा है संगठन से लेकर शिवराज सिंह चौहान के मंत्रिमंडल तक में कई बड़े फेरबदल संभव है। आखिरकार क्या है मध्य प्रदेश में बीजेपी का एजेंडा, क्या है आ, शिवराज सिंह चौहान का एजेंडा और क्या होने वाला है बड़ा फेरबदल, कौन-कौन सी संभावनाएं हैं, चलिए आपको बताते हैं। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी आगामी दिनों में कई बड़े फैसले करने की तैयारी में है। इसी के मद्देनजर गुरुवार को दिल्ली में प्रदेश बीजेपी कोर ग्रुप की एक बड़ी बैठक चल रही है और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान दिल्ली में मौजूद हैं। एक दिन पहले गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा भी दिल्ली पहुंच चुके हैं। बैठक में शिवराज सिंह कैबिनेट में फेरबदल और विस्तार पर फैसला किया जा सकता है। जोबट से विधायक सुलोचना रावत को मंत्री बनाया जा सकता है। सुलोचना रावत कुछ ही वक्त पहले कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुई और फिर बीजेपी के टिकट पर जोबट उपचुनाव भी उन्होंने जीता। सुलोचना आदिवासी नेता है, इसलिए उन्हें कैबिनेट में जगह देकर आदिवासियों को साधने की कोशिश है। बीजेपी कोर ग्रुप की बैठक इसलिए भी बहुत अहम है क्योंकि 22 अप्रैल को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भोपाल दौरे पर गए थे। उन्होंने प्रदेश के बड़े नेताओं और मंत्रियों की बैठक ली। इसके बाद कोर ग्रुप की बैठक दिल्ली में बुलाई गई। इसमें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बी एल संतोष के अलावा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष विष्णु दत्त शर्मा और संगठन के महामंत्री हितानंद शर्मा मौजूद हैं। केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया भी इस बैठक में शामिल हैं और सूत्र बताते हैं कि अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर इस पूरी बैठक में कुछ बड़े फैसले हो सकते हैं। इस दौरान सरकार, मंत्री, संगठन और प्रदेश पदाधिकारियों की परफॉर्मेंस पर भी मंथन किया जा रहा है। यही नहीं, नॉन परफॉर्मिंग मंत्रियों की छुट्टी करने का भी फैसला लिया जा सकता है। बताया यह भी जा रहा है कि जनजातीय कल्याण मंत्री मीना सिंह और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी की परफॉर्मेंस बेहतर नहीं है, लिहाजा दोनों मंत्रियों के विभाग बदलने पर विचार भी संभव है। बैठक में जातिगत लीडरशिप डेवलप करने के लिए शाह फॉर्मूले पर फैसला हो सकता है। भोपाल में अमित शाह ने गोपाल भार्गव का उदाहरण देते हुए कहा था कि गोपाल जी बड़े नेता हैं, उनका प्रभाव भी है, लेकिन ट्राइबल एरिया में उनकी पकड़ मजबूत नहीं हो सकती, लिहाजा उसी समुदाय के बीच से क्षेत्रीय नेतृत्व को ऊपर लाया जाए। इस नजरिए से देखें तो बीजेपी को ओबीसी वर्ग में लीडरशिप की कमी है। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान 7 अप्रैल को अचानक से पहुंच गए थे प्रदेश बीजेपी ऑफिस। यहां मुख्यमंत्री ने बीजेपी के राष्ट्रीय संगठन मंत्री शिवप्रकाश और प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष वीडी शर्मा और संगठन महासचिव हितानंद के साथ बंद कमरे में करीब डेढ़ घंटे तक बातचीत की। और सूत्र ये दावा करते हैं कि बैठक में संगठन और सरकार के कामकाज के अलावा मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर भी चर्चा हुई थी। और आज खबरें यही है कि शिवराज सिंह चौहान का जो मंत्रिमंडल है उसमें अच्छा खासा फेरबदल हो सकता है।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।